स्वागत है आपका divyahimachaltv में। मैं हूं दीक्षा शर्मा। शाम के 6 बज चुके हैं और प्रदेश की तमाम खबरों के साथ हम आपके समक्ष आ चुके हैं। कई लेटेस्ट अपडेट्स आज इस बुलेटिन में हम आपके साथ साझा करने वाले हैं। देखिए, विशेष तौर से बात कर्मचारियों के वेतन को लेकर करेंगे। सुबह से लेकर इनमें इंतजार बना हुआ था क्योंकि सैलरी को लेकर मैसेजेस नहीं मिल रहे थे। कुछ विभागों के कर्मचारियों को SMS आ चुके हैं, कुछ को अभी भी नहीं आ पाए हैं। किस वजह से? ट्रेजरी से हमने ये पूरी इन्फॉर्मेशन ली है कि क्या सभी कर्मचारियों की सैलरी आज ही मिल जाएगी, यानी कि वो लोग जो अभी भी यहाँ मैसेज का इंतजार कर रहे हैं। दूसरी बड़ी बात, दिहाड़ी बढ़ गई है। भारत सरकार की ओर से ये किस वर्ग को लेकर यहाँ कदम उठाया गया है, इसके बाद दिहाड़ी कैसी रहेगी दैनिक भोगियों की, इससे जुड़ी जानकारी हम आपको देने वाले हैं। और तीसरी बड़ी बात यहाँ HRTC को लेकर भी करेंगे, क्योंकि HRTC को 55 करोड़ रुपए जारी किए गए हैं राज्य सरकार की ओर से। इसके बाद वहां कर्मचारी और पेंशनर्स को लेकर कब राशि जारी की जाएगी, यानी कि उनकी वेतन और पेंशन कब तक जारी होगी, इस पर भी हम जानकारी लेकर आए हैं। लेकिन शुरुआत तबादलों से करना चाहेंगे, क्योंकि प्रदेश सरकार ने आज ही के दिन 13 HPS अधिकारियों के तबादले आदेश जारी किए हैं। मुख्य सचिव प्रबोध सक्सेना की ओर से आदेश जारी हो गए हैं और किस अधिकारी का तबादला कहां हुआ है ये जानने के लिए हमारे साथ बने रहिए। अंत में बिल्कुल इन सभी अधिकारियों के नाम हम आपको बताने वाले हैं। लेकिन फिलहाल पहली खबर जो बारीकी से बताएंगे वो डेप्यूटी सीएम मुकेश अग्निहोत्री के ऐलान को लेकर है, क्योंकि आज ही इन्होंने बड़ा ऐलान किया है शक्तिपीठों पर। इनका मानना है कि Himachal प्रदेश में बहुत सारे ऐतिहासिक मंदिर हैं, प्रसिद्ध शक्तिपीठ हैं, ऐसे में डिजिटलाइज्ड ये भी होने चाहिए, यानी कि डिजिटल प्रौद्योगिकी का इस्तेमाल यहाँ भी होना चाहिए। इस क्षेत्र में हमें आगे बढ़ने के लिए कुछ कदम और उठाने चाहिए। संबंधित विभाग के अधिकारियों को इन्होंने आज ये आदेश भी दिए हैं, साथ ही साथ इस दिशा में काम करने के लिए कुछ सुझाव भी दिए हैं। इनका कहना है कि जैसे HRTC में कैशलेस सुविधा प्रदान की जा रही है, एक तरह से डिजिटलाइजेशन वहां पर हो रहा है, वैसे ही यहाँ भी यानी कि शक्तिपीठों में भी एक रूप व्यवस्था होनी चाहिए। दर्शन करने हो, सेवा करनी हो या फिर दान करना हो, उसके लिए एक रूप व्यवस्था यहाँ पर होनी चाहिए। डिजिटलाइजेशन की ओर हमें बढ़ना चाहिए और आने वाले समय में अन्य लोगों को भी डिजिटलाइजेशन के लिए जागरूक करना चाहिए। डिजिटल करने की बात इस वजह से हो रही है क्योंकि इससे काम और ज्यादा आसान हो जाएगा। अकाउंट में कितनी राशि आ रही है ये जानना बहुत ज्यादा जरूरी भी होता है और फिर ये पता करना भी यहाँ पर काफ़ी आसान हो जाएगा। इसके अलावा बाकी की प्रक्रिया भी काफ़ी आसान रहने वाली है उन लोगों के लिए भी जो कि डिजिटल रूप से ही दर्शन करना पसंद करते हैं या डिजिटलाइज्ड ही यहाँ पर दान करना चाह रहे हैं। क्योंकि अभी देखिए शक्तिपीठों तक पहुंचना पड़ता है, लंबी लंबी कतारें नवरात्रों के दौरान वहां लगती है। लेकिन अगर हमें डिजिटल मोड पर यहाँ दर्शन करने के लिए मिल जाए शक्तिपीठ के और साथ ही साथ दान करने का मौका भी यहाँ डिजिटलाइजेशन के थ्रू ही मिल जाए, तो ऐसे में बहुत सारे व्यक्तियों को इसकी सहूलियत मिलने वाली है। तो ऐसा ही इनका कहना था कि ऑनलाइन एप्लीकेशंस को हमें और बारीकियों से समझना चाहिए और टेक्नोलॉजी फिलहाल कहाँ तक पहुँच गई है उसे हिमाचल प्रदेश में लाना, समझाना और लोगों को उससे अवगत करवाना बेहद ज़रूरी है। इस दिशा में काम किया जाए। हालांकि इनका कहना था सिर्फ शक्तिपीठ को ही डिजिटलाइजेशन नहीं करना है, बल्कि गाँव गाँव में जाकर ये संदेश हमें लोगों तक पहुंचाना चाहिए। बात यहाँ शक्तिपीठों की नहीं है, बल्कि ड्रोन को लेकर भी इन्होंने कहा है ड्रोन प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में भी हमें आगे बढ़ना चाहिए। अभी चीन से जो ड्रोन है वो एक तरह से आयात किए जा रहे हैं, लेकिन ज़रूरी है कि भारत में इसकी मैन्युफैक्चरिंग शुरू हो। जब यहाँ मैन्युफैक्चरिंग शुरू होगी उसके बाद बढ़ावा और ज़्यादा यहाँ ड्रोन पायलट प्रशिक्षण को मिल सकेगा। ऊना में जो IIIT है वहाँ भी आज इनकी ओर से सुझाव दिया गया है कि कम से कम 3 से 6 महीने तक का ड्रोन कोर्स वहाँ छात्रों से करवाया जाना चाहिए। और दवाओं जैसी सप्लाई हम दुर्गम क्षेत्रों में ड्रोन के माध्यम से कर सकते हैं, लेकिन ज़रूरी है कि उसके लिए ज़्यादा से ज़्यादा लोग हों जिन्हें ड्रोन का प्रशिक्षण मिले और उसके बाद वो पूरी तैयारी कर सके। इससे रोजगार के अवसर भी युवाओं को हासिल होने वाले हैं। लेकिन सबसे पहले मैन्युफैक्चरिंग हमें भारत में बढ़ानी होगी, बजाय इसके कि उसे चीन से आयात किया जा रहा है। हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय में बीएड मैनेजमेंट कोटे की 1370 सीटें खाली रह गई है। अब इन्हें ऑन स्पॉट काउंसलिंग करवाया जा सकता है, यानी कि ऑन स्पॉट इसमें अब काउंसलिंग हो सकती है एचपीयू की ओर से। इसमें आवेदन 6 अक्टूबर तक किए जा सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन एचपीयू की ओर से मांगे गए हैं। वहीं इकडोल में बीए, बीकॉम और बीएससी की फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर की अनुपूरक परीक्षाओं की डेटशीट जारी कर दी गई है। एचपीयू की वेबसाइट पर इसका शेड्यूल बारीकी से दिया गया है। 3 अक्टूबर से ये परीक्षाएं शुरू होंगी और 9 नवंबर तक चलने वाली हैं। छात्र परीक्षाओं संबंधित शेड्यूल वेबसाइट पर जाकर चेक कर सकते हैं। आउटसोर्स और मल्टीटास्क वर्कर्स पर अपडेट देना चाहेंगे। आज सीटू के बैनर तले इन्होंने शिमला के कई जगहों पर प्रदर्शन किया है, जिसमें एक झाखड़ी है रामपुर की, बायल क्षेत्र है, नीरथ है, यहां प्रदर्शन किया गया है। इनका कहना है जो आउटसोर्स कर्मचारी हैं, मल्टीटास्क वर्कर हैं या इसके अलावा फिक्स टर्म वर्कर्स हैं, कैजुअल वर्कर्स हैं, इनका शोषण हो रहा है। यहाँ कमीशन खाने का काम कुछ एक राजनीतिक नेता कर रहे हैं, कंपनियां कर रही हैं और कुछ अधिकारी कमीशन खा रहे हैं। इसके अलावा इन्हें वेतन तक समय से नहीं दी जा रही है। 12 घंटे इनसे काम लिया जाता है, उसके बाद वेतन समय से ना मिलना, छुट्टियां ना देना और इसके अलावा बाकी चीज़ों को लेकर भी इन्हें शोषित किया जा रहा है। तो जल्द से जल्द ऐसे वर्गों के लिए एक पॉलिसी बननी चाहिए और जितने घंटों के लिए रखा गया है, यानी कि 8 घंटे की सेवा ही इनसे ली जाए, बजाय कि 12-12 घंटे भी इनसे कुछ अधिकारी, राजनीतिक नेता यहाँ पर काम ले रहे हैं। इनका मानना है कि 30,000 के करीब कुल ये संख्या है जिसमें आउटसोर्स कर्मचारी हैं, मल्टीटास्क वर्कर हैं, कैजुअल और इसके अलावा इसमें फिक्स टर्म कर्मचारी भी हैं। इनका शोषण हो रहा है, ना तो मेडिकल सुविधा इन्हें मिलती है, ना ही कोई बोनस दिया जाता है, ना पेंशन का कोई लाभ दिया जा रहा है। इसके अलावा ईपीएफ नहीं कटता है, ग्रेचुटी जैसे लाभ नहीं मिलते हैं। तो ऐसे में क्यों 12 घंटे इनसे सेवाएं ली जा रही है? एक पॉलिसी निर्धारित की जाए ऐसे वर्गों के लिए जिसमें टाइम लिमिट हो, वेतन हो और फिक्स्ड वेतन इनका किया जाए। इसके अलावा समय से इन्हें सैलरी मिलनी चाहिए। इस बात को लेकर आज इन्होंने शिमला के कुछ एक क्षेत्रों में सीटू के बैनर तले अपना विरोध दर्शाया है। कंप्यूटर शिक्षक काफी लंबे समय से पॉलिसी की मांग उठा रहे हैं। इनकी संख्या 1326 के करीब है। आउटसोर्स आधार पर अभी तक अपनी सेवाएं दे रहे हैं। इनका मानना है 21 साल से ज्यादा का समय हो गया है आउटसोर्स पर सेवाएं देते हुए। अभी तक यही एक ऐसा वर्ग बच गया है शिक्षा में जिन्हें रेगुलर नहीं किया जा रहा है। हालांकि वर्ग एक महज ये ऐसा नहीं है जो रेगुलर पॉलिसी की मांग उठा रहा है, वोकेशनल शिक्षक भी इसमें रेगुलर पॉलिसी की मांग उठाते हुए नजर आ रहे हैं। इनका कहना है कि इतने वर्ष हो गए हैं तो अब तो कम से कम पॉलिसी बननी चाहिए, खास तौर पर तब जब हाईकोर्ट ने भी यहाँ छूट दे दी हो कि यह पॉलिसी कंप्यूटर शिक्षकों के लिए बनाई जा सकती है। कुछ शिक्षकों की ओर से जो इसमें याचिकाएं दायर की गई हैं वो भी आड़े नहीं आएंगी। उसके बावजूद भी अभी तक पॉलिसी नहीं बन पाई। हालांकि शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर की अध्यक्षता में कैबिनेट सब कमेटी का गठन किया गया था, लेकिन ऐसा लग रहा है कि ये कैबिनेट सब कमेटी भी कहीं गायब सी हो गई है। इतने दिनों से कंप्यूटर शिक्षकों की रेगुलराइजेशन पर ना तो कोई चर्चा हुई है, ना कोई मीटिंग बुलाई गई है, ना कोई इसके लिए मॉडल तैयार किया जा रहा है और ना ही कंप्यूटर शिक्षकों को वार्ता के लिए <coughs> बुलाया गया है। दरअसल साल 2014 में हाईकोर्ट ने सरकार को कंप्यूटर शिक्षकों की मांगों को लेकर पॉलिसी बनाने की संभावनाएं तलाशने के लिए कहा था। इतना ज्यादा समय हो गया है लेकिन अभी तक कोई रेगुलर पॉलिसी इनके लिए नहीं बनी है। और अब इनका मानना है कि 21 वर्ष जिन्हें सेवाएं देते हुए हो गए हैं, कम से कम उन्हें रेगुलर किया जाए या डायरेक्टली विभाग के दायरे में लाया जाए। बहुत कम वेतन मिल रहा है, उससे इन्हें गुजारा करना काफी ज्यादा मुश्किल हो गया है। हर किसी का सवाल ये था कि स्ट्रीट वेंडर को लेकर आखिरकार बैठक कब होगी इसके लिए, क्योंकि एक समिति गठित की गई है जिसमें बीजेपी के एमएलएज भी हैं और कांग्रेस के भी एमएलएज हैं, हालांकि मंत्री भी शामिल किए गए हैं। उद्योग मंत्री हर्षवर्धन चौहान और मंत्री विक्रमादित्य सिंह इस समिति का हिस्सा हैं और ये 3 अक्टूबर को बैठक होने जा रही है ठीक 3 बजे विधानसभा में। ये दरअसल समिति इसलिए गठित की गई है क्योंकि पॉलिसी लाने की बात यहाँ मंत्री अनिरुद्ध सिंह ने सेशन के बीचों बीच कही थी। उनका कहना था कि यहाँ जो अवैध रूप से निर्माण मस्जिदों का हो रहा है, उसके बाद अवैध रेड़ी फड़ी वाले भी यहाँ बैठे हुए हैं, उन पर कोई चेकिंग नहीं रखी जा रही है। कुछ एक लोग रोहिंग्या से यहाँ पर पहुंच गए हैं, अवैध रूप से अपना कारोबार कर रहे हैं और उसके बाद अवैध रूप से ही मस्जिद में रहने के लिए जगह भी ढूंढ रहे हैं। जिसके बाद यह आश्वासन वहां पर सरकार की ओर से दिया गया था कि वेरिफिकेशन प्रोसेस पूरा किया जाएगा ऐसे लोगों के लिए, इनके दस्तावेज चेक किए जाएंगे, कहाँ से आए हैं, कितने समय पहले इन्होंने अपना यहाँ कारोबार करना शुरू किया है। तो अब आने वाले समय में ये वेरिफिकेशन प्रोसेस शुरू हो सके, लेकिन इसके लिए पॉलिसी क्या रहेगी, यानी कि स्ट्रीट वेंडर पॉलिसी आखिरकार क्या रहने वाली है, इस पर अब चर्चा होगी और क्या नतीजा सामने आता है ये बिल्कुल 3 अक्टूबर की बैठक को ही पता लगने वाला है, क्योंकि लगातार यहाँ आम लोगों की ओर से भी सवाल उठाए जा रहे हैं। कुछ हिंदू संगठन भी एकत्रित हो गए हैं जिनका कहना है कि जितने भी ये टी स्टॉल्स वाले या फास्ट फूड स्टॉल लगाने वाले संचालक हैं, इन सबकी चेकिंग होनी चाहिए। Himachal प्रदेश में नशा माफिया हावी होता जा रहा है और ऐसे ही कुछ एक स्टॉल संचालक हैं जो कि आगे से आगे यहाँ नशे की सप्लाई कर रहे हैं, यानी कि तस्करी एक तरह से नशे की कर रहे हैं। तो ऐसे लोगों पर शिकंजा कसा जाना चाहिए क्योंकि ये डीलर के तौर पर यहाँ काम करते हैं। अब ये क्या डिसीजन लिया जाता है, किस तरह की पॉलिसी लागू होती है और वेरिफिकेशन कैसे होगी, ये देखना काफी ज्यादा रोचक रहेगा इस बैठक के बाद। देखिए, सैलरी आ गई है, कर्मचारियों में सुबह से लेकर इंतजार बना था क्योंकि ये पहले ही शेड्यूल राज्य सरकार की ओर से तय कर दिया गया था कि 1 अक्टूबर को वेतन दे दी जाएगी कर्मचारियों की और पेंशनर्स को 9 तारीख को उनकी पेंशन मिलने वाली है। पेंशनर्स हालांकि इस बात से काफी ज्यादा नाराज चल रहे हैं, लेकिन कर्मचारियों को सैलरी जरूर मिल गई है। कुछ विभागों में कर्मचारियों को मैसेज आ गए हैं। कुछ ऐसे कर्मचारी जो हमारे पास फोन करके ये शिकायत कर रहे थे कि कोई SMS उन्हें नहीं मिला है, क्या सैलरी आएगी या नहीं आएगी। इस बारे में हमने जब ट्रेजरी से जानकारी मांगी तो ट्रेजरी का ये कहना था कि काफी देरी से इस बार निर्णय लिया गया है कि 1 अक्टूबर को ही सैलरी देनी है कर्मचारियों की, इस वजह से अभी ये देरी हो रही है और बैंक में एक तरह से क्यू हो गया है क्योंकि देखिए आप सभी जानते होंगे काफी भारी ट्रांजैक्शंस है, इस वजह से SMS नहीं पहुंच पाए हैं। हो सकता है कुछ एक के पास आज शाम को, आज रात तक भी पहुंचे, कुछ एक के पास कल सुबह तक भी SMS पहुंच सकते हैं। भारी ट्रांजैक्शंस है, इस वजह से बैंक्स में क्यू हो गया है, ये बात यहाँ पर ट्रेजरी की ओर से कही गई है। तो अभी धैर्य रखने की जरूरत है उन कर्मचारियों को जिनके पास SMS नहीं पहुंचे हैं। हालांकि विभिन्न विभागों के कर्मचारी ये भी फीडबैक दे चुके हैं कि सैलरी का SMS उन्हें आ चुका है और इस पूरे मामले में अब पेंशनर्स को इंतजार करने की जरूरत है क्योंकि 9 अक्टूबर तक अभी उनकी पेंशन मिलने वाली है। राज्य सरकार ने वेतन पर करीब 1200 करोड़ रुपए खर्च किए हैं, जबकि पेंशन पर 800 करोड़ का खर्चा आता है। इसी के साथ साथ HRTC को 55 करोड़ राज्य सरकार की ओर से जारी कर दिए गए हैं। जल्दी ही HRTC के कर्मचारियों को और पेंशनर्स को भी यहां सैलरी और पेंशन दे दी जाएगी। हालांकि आज ही ये धनराशि जारी की गई है सरकार की ओर से HRTC को, तो 2 से 3 दिन का वक्त इसमें जरूर लग सकता है, ये हम कहेंगे। लेकिन बाकी विभागों के कर्मचारियों को सैलरी मिल जाएगी। कुछ एक को SMS नहीं आए हैं तो आज रात तक भी आ सकते हैं, क्योंकि इतनी लंबी लंबी जब भारी यानी कि एक तरह से ट्रांजैक्शंस होती हैं तो उसके बाद फिर समय लग जाया करता है, खास तौर पर तब जब देरी से ये पूरी प्रक्रिया पूरी की गई हो।
भारत सरकार की ओर से दिहाड़ी की राशि में परिवर्तन करने के कारण अब यहां श्रम विभाग की ओर से संशोधित अधिसूचना जारी कर दी गई है। इसमें ऐसे कामगार जो कि अनस्किल्ड हैं 375 से बढ़ाकर इनका दैनिक वेतन 400 रुपए किया गया है, यानी कि मिनिमम इन्हें 12,000 रुपए का भुगतान होगा। सेमी स्किल्ड के लिए 425 रुपए राशि बढ़ा दी गई है, स्किल्ड वर्कर के लिए 474 कर दी गई है और हाईली स्किल्ड के लिए 553 रुपए दिहाड़ी की गई है। नई जानकारी लेकर आए हैं, ये पूर्व डीजीपी संजय कुंडू के केस से जुड़ी जानकारी है। आपको याद भी होगा, कारोबारी निशांत शर्मा की ओर से इनके ऊपर केस किया गया था कि निशांत को इन्होंने धमकाने का काम किया है, जिसके बाद नई हलचल इस पूरे मामले में हुई है। देखिए, जो हाईकोर्ट की ओर से फैसला सुनाया गया था उस फैसले पर सुप्रीम कोर्ट की ओर से स्टे लग गया है और अब अगली सुनवाई 4 नवंबर को तय की गई है। 23 सितंबर 2024 को ये आदेश जारी किए गए थे हाईकोर्ट की ओर से, जिस पर सुप्रीम कोर्ट ने स्टे लगाया है। दरअसल इस पूरे मामले में हाईकोर्ट ने वर्तमान में जो डीजीपी हैं अतुल वर्मा, उनके कार्य की प्रशंसा की थी और ये भी आदेश जारी किए थे कि अगली जांच भी इसमें जारी रखी जाए, यानी कि अगली इन्वेस्टिगेशन और अगली इंक्वायरी करने के आदेश जारी किए गए थे। हाईकोर्ट का ये मानना था कि जो भी जांच डीजीपी अतुल वर्मा ने की है पूर्व डीजीपी संजय कुंडू से जुड़ी, वो बिल्कुल ठीक है, उसे सराहाया भी गया था और अगली इंक्वायरी करने के लिए कहा था। लेकिन इसी बीच फिर संजय कुंडू ने सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाया और सुप्रीम कोर्ट से स्टे लग गया है हाईकोर्ट के फैसले पर। अब 4 नवंबर को सुप्रीम कोर्ट में अगली सुनवाई इस पूरे मामले पर होगी। लेकिन ये बात फिलहाल काफ़ी ज़्यादा चर्चाओं में है कि जो डीजीपी अतुल वर्मा हैं उनकी जांच को सही बताया गया था हाई कोर्ट की ओर से, और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट से अब इस मामले में जब स्टे लगा है तो एक तरह से नया मोड़ कहना चाहेंगे। हालांकि काफ़ी ज़्यादा दिलचस्प केस है और अब क्या कुछ होता है 4 नवंबर को ये हम देखने वाले हैं। शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर ने विभाग से संबंधित मामलों पर बैठक बुलाई है। ये 4 अक्टूबर को बैठक लेने वाले हैं। ठीक उससे पहले 3 अक्टूबर को शिक्षा सचिव राकेश कंवर बैठक लेंगे और इसमें तैयारी की जाएगी मीटिंग को लेकर, जो कि अगले दिन शिक्षा मंत्री की अध्यक्षता में होनी है। हालांकि इससे पहले जब शिक्षा मंत्री ने मीटिंग ली थी विभागीय मामलों को लेकर, तो तकरीबन ये 30 एजेंडा आइटम्स पर काम करने के लिए विभागीय अधिकारियों को कहा था। 30 ऐसे एजेंडा आइटम्स थे जिसमें प्रमोशन के मामले थे, भर्तियों के मामले थे या स्कूल मर्जर के केसेस थे कि जल्द से जल्द इस प्रक्रिया को पूरा किया जाए। इसके लिए एक टाइम लिमिट भी विभागीय अधिकारियों को दी गई थी। दोबारा 4 अक्टूबर को शिक्षा मंत्री बैठक लेने जा रहे हैं और उससे ठीक एक दिन पहले शिक्षा सचिव राकेश कंवर भी अधिकारियों के साथ बैठक लेंगे। एक तरह से ये तैयारी करेंगे कि मंत्री के समक्ष क्या और किस तरह की फीडबैक रखनी है, कौन से काम हो पाए हैं और किन कार्यों में अभी और ज्यादा समय लगने वाला है। कल 2 अक्टूबर है, ग्राम सभाएं आयोजित की जा रही हैं और यह आग्रह किया गया है सरकार की ओर से कि जो ग्रामीण लोग हैं उन्हें ग्राम सभाओं में जाना चाहिए, क्योंकि उनसे जुड़े मुद्दों पर इसमें चर्चा होगी। बड़ी बात मनरेगा पर है।
मनरेगा के सेल्फ को पारित करने के साथ साथ इसमें 8 और एजेंडाज हैं, जिसमें स्वच्छता को लेकर, पानी के बिलों को लेकर भी चर्चा होगी। महिलाएं इंतजार कर रही थी कि क्या 1500 वाला मसला भी एजेंडा के तौर पर इसमें शामिल किया जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ है। ये पहले भी विभाग की ओर से ऐसा कोई प्रपोजल आगे नहीं दिया गया था, यानी कि सोमसा ने भी ऐसा कोई आगे प्रस्ताव नहीं दिया और ना ही ऐसा कोई प्रस्ताव रूरल डेवलपमेंट डिपार्टमेंट और पंचायती राज विभाग के पास पहुंचा था। महिलाएं उम्मीद लगाकर बैठी थी कि ये जो ग्राम सभाओं को इसमें शामिल किया गया है 1500 देने के लिए महिलाओं को, इस पर खुलकर चर्चा होनी चाहिए, लेकिन ये आइटम एजेंडा के तौर पर नहीं लगी है। स्वच्छता और पानी के बिलों को लेकर, मनरेगा को लेकर ये तकरीबन 8 ऐसी एजेंडा आइटम्स हैं जिन पर चर्चा होने वाली है। और ये अपील हमारी भी रहेगी कि बिल्कुल ग्राम सभाओं में इस चर्चा में अपनी भागीदारी जरूर दिखाएं, क्योंकि कई ऐसे एजेंडाज हैं जो कि आम लोगों से जुड़े होते हैं और खुलकर अगर चर्चा करेंगे तो उसकी अच्छी फीडबैक या अच्छा रिजल्ट भी आने वाले समय में मिल पाएगा। Himachal में पंचायत और अर्बन लोकल बॉडीज के उपचुनाव के कारण लगी आचार संहिता हट गई है। State election commissioner Anil Kumar ji ने ये बताया है कि 31 अगस्त और 3 सितंबर को जारी चुनाव शेड्यूल के साथ यह चुनाव आचार संहिता लगी थी। Himachal में उपचुनाव की प्रक्रिया 29 सितंबर 2024 को वोटिंग के साथ अब पूरी हो गई है, इसलिए यह आचार संहिता भी हट चुकी है। भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा Himachal दौरे पर आ रहे हैं। दरअसल जब से इन्हें केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री की जिम्मेदारी दी गई है उसके बाद से लेकर इनका पहला दौरा ये Himachal का है और बिलासपुर में इनके लिए अभिनंदन समारोह रखा गया है। बड़ी जनसभा को वहां संबोधित करने वाले हैं। हर विधानसभा क्षेत्र से भाजपा के तकरीबन 2 से 3 हजार के करीब कार्यकर्ता वहां पर पहुंचने वाले हैं। आज ये जानकारी भाजपा विधायक रणधीर शर्मा की ओर से भी दी गई है कि इनकी कंस्टिट्यूएंसी से, यानी कि उनकी विधानसभा क्षेत्र से ही 3 से 4 हजार के करीब कार्यकर्ता वहां पहुंचने जा रहे हैं। इसी तरह से बाकी विधानसभा क्षेत्रों से भी काफी लोग सुनने के लिए पहुंचेंगे नड्डा को बिलासपुर में। हालांकि 2 दिन का उनका दौरा है, ये जानकारी भाजपा प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर राजीव बिंदल की ओर से दी गई है। ये 4 और 5 अक्टूबर का दौरा बताया जा रहा है। 4 को बिलासपुर में अभिनंदन समारोह है। 5 अक्टूबर को नड्डा भाजपा जिला कार्यालय सिरमौर के नवनिर्मित भवन का उद्घाटन करेंगे और जनता को वहां संबोधित करेंगे। साथ ही नवनिर्मित भाजपा जिला कार्यालय देहरा की उद्घाटन पट्टिका का अनावरण भी इनकी ओर से किया जाएगा। और हालांकि इस बार देखिए शिमला का दौरा इनका नहीं रहा है, फिलहाल ये सिरमौर और बिलासपुर में ही जाएंगे। इसके अलावा जैसा कि देहरा की जानकारी भी हमने आपको दी और उम्मीद जताई जा रही थी कि बड़ा पद चूंकि नड्डा को मिला है तो शायद ये शिमला में भी आएंगे, लेकिन अब अगली बारी के दौरे का इंतजार यहाँ के कार्यकर्ताओं को करना होगा। हालांकि जो कार्यकर्ता हैं वो बिलासपुर भी सभी पहुंचने वाले हैं नड्डा के संबोधन के लिए।
पेंशनर्स ने आज काला दिवस मनाया है। कारण इसका ये है कि 9 अक्टूबर को इनकी पेंशन आ रही है। पेंशनर्स का मानना है कि पहले ही कई वित्तीय घाटों से ये गुजर रहे हैं। डीए और एरियर की किश्तें अभी तक इन्हें पूरी तरह से नहीं दी गई हैं। इसके अलावा जेसीसी की बैठक की मांग उठा रहे हैं, वो तक सरकार पूरी नहीं कर पाई। और आज जहां अंतर्राष्ट्रीय वृद्ध नागरिक दिवस था तो इस मौके पर इन्हें काला दिवस मनाना पड़ रहा है। काला दिवस इसलिए मना रहे हैं क्योंकि ये सरकार से तोहफे का इंतजार कर रहे थे, लेकिन यहाँ जो पेंशन इन्हें पहली तारीख को मिला भी करती थी, अब वो 9 अक्टूबर को मिलने जा रही है। इस बात पर इन्होंने भारी रोष व्यक्त किया है। आने वाले दिनों के लिए इन्होंने चेतावनी दी है कि अब हर जिला मुख्यालय पर ये प्रदर्शन करके देख चुके हैं, उसका कोई असर सरकार पर नहीं हुआ, बल्कि यहाँ इनकी पेंशन लेट तक कर दी गई। अब ये मंत्रियों का और विधायकों का घेराव करेंगे, जितने भी इनके पॉलिटिकल प्रोग्राम्स होंगे वहां जाकर घेराव करेंगे और इनकी ओर से विरोध दर्शाया जाएगा। इसके बाद भी अगर सरकार नहीं मानती है तो कोई बड़ी रणनीति इनकी ओर से तैयार की जाएगी। ये भी आज इन्होंने बड़ी बात कही है क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस था और ये काफी पहले से मांग उठा रहे थे कि इस मौके पर डीए एरियर की अदायगी इन्हें कर दी जाए या जेसीसी की बैठक कब होगी इसकी तिथि निर्धारित कर ही इन्हें बड़ा तोहफा दे दिया जाए। लेकिन ऐसा होने के बजाय 9 अक्टूबर को अब इनकी पेंशन आने वाली है। और पूरे मामले में सचिवालय एसोसिएशन ने पेंशनर्स का समर्थन किया है। जो सचिवालय एसोसिएशन के अध्यक्ष हैं संजीव कुमार, इनकी ओर से ये कहा गया है कि ये पूरी तरह से पेंशनर्स के साथ खड़े हैं और ये भी मांग उठाते हैं कि पहली तारीख को ही कर्मचारियों की सैलरी के साथ पेंशनर्स को पेंशन मिलनी चाहिए। देखिए, बिजली बोर्ड कर्मचारी आपस में बंट गए हैं और इनके बंटने का कारण है स्मार्ट मीटर योजना। अभी स्मार्ट बिजली मीटर योजना लाई गई है और हालांकि हिमाचल प्रदेश में ये स्मार्ट बिजली मीटर्स लगाए भी जा रहे हैं। इसके विरुद्ध है बहुत पहले से Himachal Pradesh electricity employees union, और लेकिन अब यहाँ दूसरी एसोसिएशन सामने आ गई है। ये हम मिनिस्ट्रियल स्टाफ एसोसिएशन की बात कर रहे हैं। मिनिस्ट्रियल स्टाफ एसोसिएशन इसका पूरे जोश के साथ समर्थन कर रही है। उनका कहना है कि ये जो स्मार्ट मीटर बिजली योजना लेकर सरकार आई है, इससे घाटे से उभरा जा सकता है, यानी कि बिजली बोर्ड जो घाटे में चल रहा है, इस योजना को लागू करने के बाद आय में वृद्धि होगी बिजली बोर्ड की और साथ ही साथ बिजली चोरी करने वाले तत्वों पर लगाम लग सकेगी। ये दो तर्क इनकी ओर से दिए गए हैं। हालांकि जो दूसरी ओर बिजली बोर्ड कर्मचारी यूनियन है, उनका कहना है कि ये स्मार्ट बिजली मीटर योजना ठीक नहीं है, इससे घाटे में और ज़्यादा बिजली बोर्ड जाएगा। और इससे पहले जब ये टेंडर भी हुए थे तो काफ़ी ज़्यादा विरोध यहाँ किया गया था बिजली बोर्ड यूनियन की ओर से। लेकिन मिनिस्ट्रियल स्टाफ एसोसिएशन का कुछ और कहना है और वो लोगों को जागरूक भी कर रही है इसी स्मार्ट बिजली मीटर योजना के लिए कि ये कितने ज़्यादा फायदेमंद लोगों के लिए रहेगी। एक बड़ा कुनबा है जिनका कहना है इससे बिजली बोर्ड घाटे में जाएगा। दूसरी कर्मचारियों की एसोसिएशन है जिनका ये मानना है कि इससे आय में वृद्धि होगी, बिजली बोर्ड उभरेगा घाटे से, और तीसरी बड़ी बात कि जो बिजली चोरने वाले लोग हैं उन पर पूरी तरह से लगाम लग सकेगी, ये अपराध भी रुक पाएंगे।
देखिए, HRTC की लग्जरी बसेस में अगर यात्रा करना चाहते हैं वो लोग जो स्मार्ट कार्ड धारक हैं, जिनके ग्रीन कार्ड बने हैं या सम्मान कार्ड बने हुए हैं, तो 10% तक छूट उन्हें निगम की ओर से दी जा रही है। और अभी केवल 1 या 2 महीने तक नहीं बल्कि अगले 5 महीने तक उन्हें ये छूट दी जाएगी। 31 मार्च तक इनकी ओर से ये लाभ उठाया जा सकता है 10% छूट का HRTC buses में, जिसमें वॉल्वो भी है और AC buses भी हैं। मान लीजिए दूर दराज के क्षेत्र से सफर करना है, अब सर्दियों का मौसम होगा तो ऐसे में सर्दी से बचने के लिए ये HRTC buses में सफर कर सकते हैं। वॉल्वो और AC buses में भी इन्हें 10% तक यहाँ छूट दी जाएगी। निगम की ओर से ये आज ही फैसला लिया गया है और ये स्मार्ट कार्ड, ग्रीन कार्ड, सम्मान कार्ड के जरिए किराए में छूट मुहैया करवाई जा रही है। लेकिन जानकारी रखिएगा कि जो यहाँ कार्ड धारक हैं महज उन्हें ही ये 10% छूट दी जा रही है और अगले 5 महीने यानी कि 31 मार्च तक ये छूट दी जाएगी। मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू से जुड़ी बड़ी जानकारी देंगे क्योंकि ये अब पूरी तरह से स्वस्थ हो चुके हैं। कुछ दिन से इनकी तबीयत ठीक नहीं चल रही थी, इस वजह से अपने सरकारी आवास से ही इन्होंने पूरा कामकाज संभाला हुआ था, लेकिन अब ये पूरी तरह से फिट हो गए हैं और अगले कल हरियाणा जाने वाले हैं चुनावी प्रचार प्रसार के लिए। ये ठीक 8 बजे अपने सरकारी आवास से निकल जाएंगे और हरियाणा के बरवाला में जनसभा को संबोधित करने जा रहे हैं। वहां मुख्यमंत्री की ओर से अब जवाब दिया जाएगा उन सभी बातों को लेकर जो भाजपा नेता कह रहे हैं। देखिए, <clears throat> बात सिर्फ हरियाणा की नहीं है, इससे पहले जम्मू कश्मीर में भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब आए थे तो himachal का उदाहरण उन्होंने दिया था और ये कहा था कि कांग्रेस शासित राज्य की आप हालत देख लीजिए, himachal में हर तबका सड़कों पर है, ना बिजली मिल रही है, ना पानी मिल रहा है, ना सैलरी मिल रही है, ना पेंशनर्स को पेंशन दी जा रही है और बेरोजगार युवा दर बदर की ठोकरें खा रहे हैं, उनके लिए नौकरियों का कोई प्रावधान नहीं किया जा रहा है। जो भर्तियां हुई भी थी वो भी लटकाकर वहां सरकार ने रखी है। इन्हीं बातों का जवाब अगले कल मुख्यमंत्री की ओर से दिया जा सकता है। दूसरी बात हरियाणा की करें तो वहां भाजपा नेता बार बार गारंटियों का चैप्टर खोलकर बैठे हैं। उनका कहना है जितनी भी गारंटी कांग्रेस की ओर से Himachal प्रदेश में दी गई वो पूरी नहीं की गई है, महज एक OPS बहाल की गई है और OPS बहाल करने के लिए सभी वर्गों के फायदों को दरकिनार कर दिया गया है या उनके कुछ एक फायदे तो छीन तक लिए गए हैं। ऐसे शब्द भाजपा नेता वहां कह रहे हैं। अब मुख्यमंत्री किस प्रकार से जवाब देते हैं हरियाणा में, ये देखना होगा। चुनावी प्रचार प्रसार के लिए अगले कल ठीक 8 बजे अपने सरकारी आवास ओकओवर से मुख्यमंत्री निकल जाएंगे और उसके बाद इनका दिल्ली जाने का दौरा भी फिलहाल कंफर्म हो गया है। तो फिर मिलेंगे नई खबर के साथ, देखते रहिए divyahimachaltv। धन्यवाद।